अटारीपुर नाम के गांव में एक घर के बगीचे में नीचे आलू और ऊपर पंछी रहते थे। पंछी खाने की तलाश में अक्सर नीचे आते हैं, लेकिन आलू कभी भी ऊपर नहीं जा सकते हैं। बच्चों, मैं आज खाना लेने के लिए दूर जा रही हूँ। मेरे लौटने तक कहीं पर भी मत जाना। तुम्हें ठीक से उड़ना नहीं आता है अभी। ठीक है माँ, हम कहीं नहीं जाएंगे, आप चिंता मत कीजिए।
हाँ माँ, हम नीचे बिल्कुल भी नहीं जाएंगे और उन आलूओं के पास तो बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, सच्ची।
ऐसे चिड़िया माँ के बच्चे जो करने वाले हैं वो सब बताने के बाद कुछ भी नहीं करेंगे कहकर होशियार बनते हैं और चिड़िया माँ को बुद्धू बनाते हैं। जैसे ही चिड़िया माँ घोंसला छोड़कर जाती है, दोनों चिड़िया भाई और बहन सीधे नीचे जाते हैं और आलू माँ के बच्चों को परेशान करने लगते हैं। वो देखकर आलू माँ, कौन हो तुम दोनों? जाओ यहाँ से, मेरे बच्चों को क्यों परेशान कर रहे हो? ऐसे कहते हुए आलू माँ चिड़िया के बच्चों को डांट कर भगा देती है और वो दोनों भाई बहन जाकर आलू के घर के पीछे छुप जाते हैं और उनकी माँ के आने तक का इंतजार करते हैं। जब चिड़िया माँ वापस लौटने के बाद अपने बच्चों को ढूंढते हुए आलू माँ के पास जाती है। आलू, क्या तुमने मेरे बच्चों को देखा है? मुझे यकीन है वो यहीं आए होंगे। हाँ, वो दोनों यहाँ पर आए थे और मेरे बच्चों को परेशान कर रहे थे, इसलिए मैंने उन्हें वहाँ से भगा दिया। आलू माँ ऐसे कह रही थी, तभी चिड़िया माँ के बच्चे वहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि आलू माँ ने उन्हें कैद कर रखा था उनके बच्चों को परेशान करने के लिए। वो बात सुनकर चिड़िया माँ को गुस्सा आता है और कौवा पुलिस को बुलाकर जेल में भेज देती है। इसी ने मेरे बच्चों को उसके घर में कैद करके रखा था, एक छोटी सी गलती के लिए।
चिंता मत करो चिड़िया माँ, जब तक मैं हूँ तब तक कोई भी मुजरिम बच नहीं सकता है, चाहे छोटा हो या बड़ा।
ऐसे कहते हुए कौवा पुलिस आलू माँ और चिड़िया के बच्चों को ले जाकर जेल में डाल देता है। जेल में जाने के बाद चिड़िया के बच्चे डर के मारे सच बता देते हैं।
आलू माँ ने कुछ भी नहीं किया है पुलिस जी, हमने ही झूठ बोला था, हमें माफ कर दो, हमें जेल में नहीं रहना है। उसकी बात सुनकर कौवा पुलिस आलू माँ को छोड़ देता है। उसके बाद आलू माँ उन बच्चों को भी छोड़ने को कहती है। बच्चे हैं और उन्हें उनकी गलती की सजा मिल गई है, छोड़ दीजिए पुलिस। ठीक है कहकर कौवा पुलिस बच्चों को भी छोड़ देता है। उसके बाद से फिर कभी भी वो बच्चे झूठ नहीं बोलते हैं और हमेशा अपनी माँ की बात सुनते हैं।